जब राजकुमार भरी महफिल में उतार दी अमिताब की इज़त अभिनेता राजकुमार काफी आला तबियत और दबंकीस्म के इनसान थे उनकी अकड़ और हेकड़ी इतनी की खुद से कमतर अभिनेताओं को तो वो मखी मच़र से ज्यादा कुछ समझते ही नहीं थे राजकुमार जब चाहते जिसका चाहते उनका मजाक ओड़ा देते और कोई उनके सामने चून तक नहीं करता दरसल इसकी वज़े ये थी कि एक तो राजकुमार काफी काम्याब एक्टर थे और दुसरे जूनियर अभिनेता उनकी बातों को कभी दिल से नहीं लगाते थे कई बार लोग उनसे नाराज भी हो जाते लेकिन इससे राजकुमार की सेहत पर कोई खास फर्क नहीं पड़ता था अमिताब बच्चन अक्सर राजकुमार के निशाने पर होते राजकुमार जब भी कहीं उनसे मिलते उनका मजाक जरूर उड़ाते एक बार राजकुमार की पार्टी में राजकुमार ने वेटर को बुलाया और अमिताब की ओर इशारा करते हुए आदेश किया कि वो उनका कोट उस लंबे खूंटे पर टांग दे वेटर ये सुनकर वहां से भाग खड़ा हुआ लेकिन राजकुमार की इस बात से अमिताब बच्चन सब के बीच हसी की वजहेब बन गए अमिताब और राजकुमार की दूसरी मुलाकात भी एक पार्टी में ही हुई इस पार्टी में बिगबी ने एक शांदार शूट पहन रखा था जो भी गेस्ट आते इस शूट की तारीफ जरूर करते राजकुमार की नजर जब इस शूट पर पड़ी तो उन्होंने कहा जानी हमें तुम्हारा ये शूट काफी पसंद आया लेकिन ये तो बताओ कि तुमने ये शूट किस दूकान से खरीदा अपने शूट की तारीफ से खुश अमिता बच्चन ने उन्हें उस दूकान का पता बताते हुए पूछा कि क्या वो भी ऐसा शूट सिल्वाना चाहते है राज कुमार ने बीच में ही उन्हें टोकते हुए कहा कि दरसल हमें कुछ पर्दे सिल्वाने थे जिसके लिए ये कपडे काफी जम चाहेंगे इतना सुनना था कि अमिता बच्चन सा कपका कर रह गए और चुप चाप बहां से खिसक लिए